पृथ्वी का जन्म कैसे हुआ? धरती पर जीवन की शुरुआत कैसे हुई? पृथ्वी के जन्म और धरती पर जीवन की शुरुआत का विवरण अत्यंत विस्तृत और वैज्ञानिक तथ्यों से परिपूर्ण है। पृथ्वी का जन्म सौर मंडल का निर्माण, जैसा कि हम जानते हैं, सौर मंडल की शुरुआत गैस और धूल के एक विशाल घूमते बादल के रूप में हुई, जो बिना किसी दिशा या आकार के ब्रह्मांड में घूम रहा था। करीब 4.6 अरब साल पहले यह विशाल बादल हमारे सूर्य में तब्दील हो गया। पृथ्वी का निर्माण। पृथ्वी का निर्माण लगभग 4.6 अरब साल पहले हुआ था। यह सब अंतरिक्ष में गैस और धूल के बादल से शुरू हुआ, जिसे नेबुला कहा जाता है। इस नेबुला में छोटे कण थे, जो गुरुत्वाकर्षण के कारण धीरे धीरे एक साथ आ गए। जैसे जैसे अधिक से अधिक कण आपस में टकराते गए, उन्होंने बड़े पिंडों का निर्माण किया, जिन्हें प्लेनेटेसिमल कहा जाता है। प्रारंभिक पृथ्वी। प्रारंभिक पृथ्वी अत्यंत गर्म थी और इसके सतह पर ज्वालामुखीय गतिविधियाँ बहुत अधिक थीं। धीरे धीरे पृथ्वी की सतह ठंडी होने लगी और एक ठोस परत का निर्माण हुआ। इस प्रक्रिया के दौरान ही पृथ्वी के अंदरूनी परतों का विभाजन हुआ, जिसमें कोर, मेंटल और क्रस्ट शामिल हैं। धरती पर जीवन की शुरुआत आदिकालीन वातावरण, पृथ्वी के प्रारंभिक वातावरण में वर्तमान के मुकाबले बहुत भिन्नता थी। इसमें जल वाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, अमोनिया आदि गैसें शामिल थीं। ये वातावरण जीवन के लिए उपयुक्त नहीं था, जैसा कि हम आज जानते हैं। पानी का आगमन प्रारंभिक पृथ्वी पर पानी की उपस्थिति कई वैज्ञानिकों के लिए एक रहस्य है, लेकिन माना जाता है कि धूमकेतु और क्षुद्र ग्रहों द्वारा पानी पृथ्वी पर पहुँचा। यह पानी पृथ्वी की सतह पर महासागरों के रूप में संग्रहित हो गया। प्रोटीन और अमीनो एसिड का निर्माण प्रारंभिक पृथ्वी की परिस्थितियों में विद्युत आवेश और सूर्य की विकिरण के प्रभाव से रासायनिक अभिक्रियाएँ हुईं। स्टैनली मिलर और हेरोल्ड यूरे ने 1953 में एक प्रयोग किया, जिससे यह सिद्ध हुआ कि आदिकालीन पृथ्वी के वातावरण में प्रोटीन और अमीनो एसिड का निर्माण हो सकता है। प्रारंभिक जीवन रूप पृथ्वी पर सबसे पहले जीवन के रूप में सूक्ष्म जीव माइक्रोब्स का उद्भव हुआ। ये सूक्ष्म जीव समुद्र के गहरे हिस्सों में हाइड्रोथर्मल वेंट्स के पास पैदा हुए होंगे, जहाँ तापमान और रासायनिक तत्व जीवन के निर्माण के लिए उपयुक्त थे। ऑक्सीजन का उद्भव फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया के माध्यम से नीली हरी शैवाल साइनोबैक्टीरिया ने ऑक्सीजन का उत्पादन शुरू किया। धीरे धीरे ऑक्सीजन की मात्रा वायुमंडल में बढ़ने लगी, जिससे उन्नत जीवन रूपों का विकास संभव हो सका। जीवन के विकास की प्रक्रिया एक कोशीय से बहुकोशीय जीवन, आरंभिक एक कोशीय जीवन रूपों से धीरे धीरे बहुकोशीय जीवन रूपों का विकास हुआ। यह प्रक्रिया अरबों वर्षों में हुई और इसके परिणाम स्वरूप जटिल जीवों का उद्भव हुआ। काम्ब्रियन विस्फोट लगभग 54 करोड़ साल पहले काम्ब्रियन विस्फोट के दौरान जलीय जीवों में अत्यंत विविधता आई। यह एक महत्वपूर्ण कालखंड था, जिसमें जीवन के कई प्रमुख समूहों का विकास हुआ। स्थलीय जीवन लगभग 44 करोड़ साल पहले पौधे और फंगस ने स्थलीय वातावरण में प्रवेश किया। इसके बाद जानवरों ने भी पृथ्वी की सतह पर आना शुरू किया। डायनासोर का युग लगभग 23.4 करोड़ साल पहले डायनासोर का युग शुरू हुआ। वे पृथ्वी के प्रमुख जीव थे और विभिन्न रूपों में विकसित हुए। इस युग का अंत 6.5 करोड़ साल पहले हुआ, जब एक बड़े क्षुद्र ग्रह के टकराने से उनका विलुप्त होना हुआ। स्तनधारियों का विकास डायनासोर के विलुप्त होने के बाद स्तनधारियों का विकास हुआ। उनके बीच से ही प्राइमेट्स और अंततः मनुष्यों का उद्भव हुआ। मानव का विकास प्राचीन मानव लगभग 20 लाख साल पहले होमो इरेक्टस का उद्भव हुआ। उसके बाद विभिन्न होमो प्रजातियों का विकास हुआ, जिसमें होमो निएंडरथालेंसिस और अंततः होमो सेपियंस शामिल हैं। होमो सेपियंस आधुनिक मनुष्यों, होमो सेपियंस का उद्भव लगभग तीन लाख साल पहले हुआ। उन्होंने सभ्यता का निर्माण किया, कृषि का विकास किया और धीरे धीरे विभिन्न संस्कृतियों और समाजों का निर्माण किया। इस प्रकार पृथ्वी का जन्म और जीवन का विकास एक अत्यंत विस्तृत और जटिल प्रक्रिया है, जिसमें लाखों करोड़ों साल लगे। विज्ञान की निरंतर प्रगति के साथ हम इन प्रक्रियाओं को और गहराई से समझ सकते हैं और नए तथ्यों की खोज कर सकते हैं।